प्रॉब्लम है distributive law of union over intersection से मुतल्लिक। यानी हम देखेंगे कि अगर हमारे पास तीन सेट्स हों ए बी एंड सी और हमने वेरीफाई करना है कि A union B intersection C जो है वो इक्वल होता है ए यूनियन बी और इसी तरह से इंटरसेक्शन का sign and then A union C. यानी हमने यूनियन को डिस्ट्रीब्यूट किया है जो सेट्स ब्रैकेट के अंदर मौजूद हैं, ए यूनियन बी फिर इंटरसेक्शन का sign and then again A union C. अब हम लेफ्ट हैंड साइड को लेते हैं, लेफ्ट हैंड साइड जो कि है A union B intersection C. तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि A union B intersection C किसके इक्वल आता है। सबसे पहले सेट्स लिखेंगे one two three four five six and seven. उसके बाद यूनियन एंड then intersection के लिए चूंकि पहले हम ब्रैकेट सॉल्व करेंगे और बी और सी की इंटरसेक्शन। सेट बी है टू थ्री फाइव सेवन इलेवन और थर्टीन और इसकी इंटरसेक्शन ली जाएगी minus two minus one zero one और टू के साथ। तो ये किसके इक्वल आ जाएगी? अब ये सेट एज it is लिख देंगे वन टू अप टू सेवन और इसकी यूनियन ली जाएगी इन दोनों की इंटरसेक्शन के साथ। अब इन दोनों की इंटरसेक्शन क्या है? ऐसा एलिमेंट जो सेट बी और सी में कॉमन हो या ऐसे एलिमेंट्स, तो सिर्फ एक ही एलिमेंट है टू जो कि दोनों सेट्स में मौजूद है, सेट बी में भी है और सेट सी में भी है। इसका मतलब है ये सिर्फ आ जाएगा टू। अब अगर आप इन दोनों की यूनियन लें तो इसका मतलब है सेट ए ही आएगा चूंकि टू इसके अंदर ऑलरेडी मौजूद है। तो one two three four five six and seven, ये हमारे पास है लेफ्ट हैंड साइड। जबकि राइट हैंड साइड को अगर हम फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, राइट हैंड साइड वो है ए यूनियन बी, इसकी इंटरसेक्शन लेंगे हम ए यूनियन सी के साथ। अब ए सेट है उसको सबसे पहले हम लिखते हैं जो कि है वन से लेके वन से लेके सेवन तक, इसकी यूनियन लेंगे हम बी के साथ जो कि है टू थ्री फाइव सेवन इलेवन और थर्टीन।
उसके बाद हम इस दोनों की इंटरसेक्शन लेंगे ए और यू, ए और सी की यूनियन के साथ। चलें हम इनको भी लिख देते हैं, अगेन ब्रैकेट, ए है one two three up to seven और इसकी हमारे पास यूनियन है सी के साथ लेंगे जो कि है minus two minus two minus one and up to चले ज़ीरो वन एंड टू। चलें जब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो इन दोनों की यूनियन क्या आ जाएगी, इन दोनों की यूनियन होगी वन से लेके यानी वन से सेवन तक तो as it is four three four five six and seven, उसके बाद इलेवन एंड थर्टीन, यानी इस सेट के अंदर सिर्फ यही एलिमेंट बचते हैं। इसी तरह से अगर आप इन दोनों की यूनियन ले लें तो वो स्टार्ट हो जाएगी माइनस टू से, minus two minus one zero, उसके बाद आगे one two three four five six and seven. अब इन दोनों की अगर हम इंटरसेक्शन करें, यानी अगर इन दोनों में कॉमन एलिमेंट ढूंढें तो वो कौन से आएंगे, देख लें one two three four five six seven, one two three four five six seven. चूँकि eleven thirteen A union B में तो है लेकिन ए यूनियन सी में नहीं है, जबकि minus two minus one zero ये ए यूनियन सी में है, ए यूनियन बी में नहीं है। तो ये आ जाएगा one two three four five six and seven, यही कॉमन एलिमेंट है और ये हमारे पास क्या है, राइट हैंड साइड। तो आप देख लें लेफ्ट हैंड साइड जो है वो equal to right hand side है। इसका मतलब है कि हमने इस चीज़ को वेरीफाई कर दिया कि अगर हम A union B intersection C को डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के मुताबिक A union B intersection A union C करेंगे तो दोनों साइड्स का आंसर एक जैसा आएगा।